हलो स्टुरेंट्स जैहिंद आज हम लोग जानेंगे कि डाइनासोर का अंत और मनुस्य की उत्पत्ती कैसे हुई इसे जानने के क्रम में हम यह भी जानेंगे कि उलकापिंड यानि मेटेरोइड्स क्या होता है क्योंकि डाइनासोर के अंत और मनुस्य के उत्पत्ती में मेटेरोइट्स यानि उलकापिंड की महत्वपूर्ण भूमिका रही है तो आओ भाई, कुरसी की पेटी बांध लो और इस 10 से 12 मिनिट के जर्नी में आप हमारे साथ जुड़ जाओ यकीनन इस छोटे से जर्नी में आपको बहुत मजा आने वाला है तो चलिए इस जर्नी को स्टार्ट करते हैं डाइनासोर जिसका युनानी भासा में अर्थ बड़ी छिपकिली होता है यह प्रजाती लगभग 16 करोर वर्स तक प्रित्वी पर अस्तित्व में रहे यह यू कह लें कि 16 करोर वर्सों तक प्रित्वी पर केवल इनका ही एक छत राज रहा यह यहां के बौस थे यह हिंसक प्रवर्ती के जीव चलते थे जहां अभी हम चल रहे हैं इन ही खुली हवाओं में सांस लेते थे वैज्यानिक की माने तो इन डाइनासोर की कई हजारों प्रजातियां थे इन में से कुछ साकाहरी थे तो कुछ मासाहरी थे कुछ डाइनासोर बहुत सांसोभाब के थे तो कुछ बहुत ही हिंसक एवं खतरनाक प्रवर्ती के थे कुछ डाइनासोर के पंक होते थे तो वो आस्मान की उचाईयों में उड़ सकते थे और वहीं कुछ डाइनासोर तो इनसान से भी छोटे आकार में थे और कुछ बहुत बड़े आकार के ये उस समय के प्रिच्वी पर के सबसे सफल जीव थे फिर इनके साथ अचानक ऐसा क्या हुआ आखिर वो कौन सी घटना थी जिसने इनका नामो निसान ही मिटा दिया इसे जानने के लिए हमें करोडों साल पीछे जाना होगा और डाइनासोर के उस अंतिम समय को करीब से देखना होगा तो चलिए चलते हैं आज से 65 मिलियन साल पहल आज से लगबग 6 करोड साल पहले प्रित्वी पर मौसम आज की तरह ही बिल्कुल सामान्य था चारों और सूरज की किरने बिखरी हुई थी पेड़ पौधे घने जंगल समुद्र नदी की लहरें पहाड प्राकृतिक दसा बिल्कुल आज जैसी थी और डाइनासोर प्रित्वी के हर कोने में पाए जाते थे वैज्ञानिकों की खोज के बाद अंटार्क टिका से भी डाइनासोर के अवसेश प्राप्त हुए हैं लेकिन उनकी चल रही समय जिंदगी के बीच एक भयानक खत्रा उनकी और बहुत तेजी से बढ़ रहा था एक ऐसा खत्रा जो प्रित्वी की दसा ही बदल देने वाला था इसे हम ऐसे समझते हैं कि हमारे सौर मंडल में कुल आठ ग्रह पाए जाते हैं जो सूरी के चारो और प्रतिदिन चक्कर लगाते रहते हैं हर समय चक्कर लगाते रहते हैं सूरी से सबसे निकटतम ग्रह बुद्ध है बुद्ध को हम लोग मरकरी कहते हैं सुक्र वेनस तीसर Neptune कुल आठ ग्रह होते हैं जो लगातार सूरी के चार और चक्कर लगाते हैं आप अगर गौर से देखेंगे तो मंगल और ब्रिहस्पती की कक्षाओं के बीच में अनेक छोटे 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 ग्रहों के टुकडे पाए जाते हैं जिसे हम छुद्र ग्रह यानि की asteroid कहते हैं यह asteroid भी बिल्कुल इसी ग्रह के तरह इस सूरी के चार और चक्कर लगाते हैं और यह संख्या में बहुत अधिक होते हैं ठीक है और जब कभी भी यह एक asteroid गती करते करते दूसरे अचथ्ट्रॉइड से टकरा जाता है तो इसकी वजह से उस asteroid का दिशा बदल जाता है और मंगल जो है वह इस asteroid को अपनी gravitational pull के कारण अपनी और खीच लेती है और जैसा कि हम लोग जानते हैं की मंगल जो है वह भी गतिसील है तो इसको अपनी और खीचने के बाद मंगल जो है वह आगे गति कर जाती है ठीक है और यह जो बकलोलवा है यह जो आपका एस्टरोइड है यह सीधे प्रिथवी पर आ जाता है यह सीधे प्रिथवी की ओर बढ़ जाता है और इसे ही हम उलकापिंड कहते हैं मेटरोइड कहते हैं ठीक है और अगर यह प्रिथवी पर गिर जाए तो किसी की भी जान ले सकता है और यह प्रतिदिन गिरते रहते हैं हर दिन गिरते रहते हैं पता चला कौनों के मथा पर गिर गया तो उसका जाने चला जाएगा लेकिन आखिर ऐसी कौन सी चीज है जो हमें इन से बचाती है ये प्रति दिन हजारों की संख्या में गिरते हैं तो हमारे प्रिथवी के चारों ओर लगभग चेशो चालीस किलोमेटर मोत्ती वायू की परत होती है जो हमारे लिए रक्षा का काम करती है एक रक्षा कवच का काम करती है जब भी ये उलका बिंड पृत्थवी की और गिरता है तो हवा का घरसन इतना जादे होता है इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि जब भी आप बस पर ब के सी से बंद होते हैं नहीं तो पता चला कौनो बकलोलवा खिडकी से अपना मुहें बाहर निकाल देलिस तो क्या होगा कि हवा के जोगा के साथ उड़ जाएगा है कि यही रिजन है कि बुलेट रेंज होता है उसका खिडकी बंद होता है तो जब ये उलका पिंड इस उलकापिंड का आकार इतना बड़ा होता है कि ये उपर पूरा-पूरा जल नहीं पाते हैं, जिसके कारण ये पृत्वी पर गिर जाते हैं, इसी को हम लोग उलकापिंड कहते हैं, आज से लगभग 10 करोड साल पहल एक ऐसा ही घटना घटता है जिसके कारण पृत्वी की पूरी दसा बदल जाती है और एक नया आरंब होता है हुआ यूं कि पृत्वी से लगभग 20 करोड मील दूर एक बड़ा सा एस्टरॉइड मंगल और ब्रिहस्पती के इसी छुद्र ग्रह बेल्ट में घूम रहा था सूरी के चार और चक्कर लगा रहा था कि अचानक एक छोटे से छुद्र ग्रह ने इसको टक्कर मार दी जिसकी वजह से ये जो बड़ा सा एस्टरॉइड था जिसका नाम था इजिप्टा ये एजिप्टा एस्टरॉइड जो है ये एक छोटे से एस्टरॉइड यानि छुद्र ग्रह के टक्कर से इस छुद्र ग्रह बेल्ट से निकल कर मंगल के और आकरसित हो गया और मंगल के गतिसील होने के कारण यह सीधा प्रिथवी की और बढ़ गया वेज्ञानिकों की माने तो ये छुद्र ग्रह पहले चांद से टक्राने वाला था अगर ऐसा होता तो प्रिथवी पर से डाइनासुर का अंत ही नहीं होता या हम ये कहलें कि सायद मनस्य की उत्पती ही नहीं होती लेकिन नियती को सायद कुछ और ही मन्जूर था क्योंकि ये छुद्रग्रह चांद के काफी नजदीक से गुजर गया अब बारी प्रित्वी की थी 12 किलोमीटर फैला हुआ यह 2 ट्रिलियन मेट्रिक टन का एस्टरोईड प्रत्य एक छन धर्ती के करीब बढ़ता जा रहा था यह एस्टरोईड जब प्रित्वी के गृत्वा कर्शन के संपर्क में आया तो इसकी रफ्तार एक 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 असी हजार किलोमेटर प्रति घंटा हो गई प्रित्वी के वायुमंडल में घुस्ते ही घर्शन की वजह से यह एका एक भयानक आग के गोले में बदल गया यह इतनी रफ्तार से गिर रहा था कि इसने लगभग चार मिनट में ही एट्लांटिक ऑसियन को पार कर लिया इसकी चमक इतनी ज्यादा थी कि प्रित्वी पर पाए जाने वाले जीव जन्तु हजारों किलोमेटर दूर से ही इसे देखकर अंधे हो चुके थे वो इसकी भयानक उस्मा को महसूस कर पा रहे थे किन्तु देख नहीं पा रहे थे थोड़े ही समय के बाद यह मेटरोड प् कि इतना तक्ता थंट धमाका हुआ कि यह दमांका लगभग 20 हैड्रोजन बं के बराबर था परमानु बंन हिं मौं में और आल Arab drama इस हो स्थे परित्वी की ऊपरी परत और प्रित्वी के अंदर की लाखों अंधान धात्वे नंतरिक्ष में चली उडह पाइसिरत अंत्रिक् जगह 200 किलोमेटर चौड़ा और 20 किलोमेटर गहरा गड़ा बन गया टकराव के कारण यहां का तापमान लगभग 200 डिग्री सेल्सियस हो गया जिसके कारण टकराव वाली जगह के आस पास के डाइनासोर तो वहीं जुलस कर मर गये लेकिन ये तो तवाही का एक मात्र ट्रेलर था असली तवाही तो इसके बाद शुरू हुई जो धातू एबं पत्थर के टुकड़े विस्पोर्ट के बाद अंतरिक्ष में चले गए थे अर्थ की ग्रविटेशनल पुल के कारण वापस लोटे और जब ये वापस लोटे तो इन टुकड़ों ने आग के गोलों का रोप ले लिया जिसके कारण हवा में उड़ने वाले डाइनासोर उपर ही मर गए लगभग सत्रह मिनट के बाद जमीनी टकराव की वजह से धर्ती के अंदर लगभग 11 तिब्रता की भुकंब उठने लगी ये प्रिथ्वी के इतिहास में अब तक का सबसे भीषन भुकंब था इतने बड़े भुकंब के कारण जितने बड़े आकारवाले जीव जन्तु थे वो प्रिथ्वी के नीचे दवकर मर गए आपको पता है भुकंब जब समुद्र के पास आता है तो वो सुनामी का रूप ले लेता है और ये समुद् मेक्सिको के खाड़ी में जाकर गिरा था जिसके कारण ये भयानक भुकंब के साथ साथ सुनामी का रूप भी ले लिया और सुनामी की जो लहरे आई उसने पूरे समुद्र के पानी को उठा कर भूमी पर पटक दिया जिसके कारण बहुत से डाइनासोर मारे गए भुकंपिय तरंगों ने सभी सक्रिय ज्वाला मुख्यों को दहका दिया जिसके कारण जगह जगह डाइनासोर का विनास शुरू हो गया धर्ती के महा विनास की प्रक्रिया आरंभ हो चुकी थी इस भायानक विस्पोट में रेडियेशन इतना बढ़ गया कि इसके एक हजार किलोमिटर रेडियस में आने वाले सभी जीवजन्तू जल कर राख और खाक बनते चले गए साथ ही धूल का एक बहुत बड़ा सैलाब या आप कहें धूल भड़ा बादल हजारों किलोमिटर प्रती घंटा की रफ्तार से प्रित्वी के दूसरी तरफ के जीवजन्तू की मौत लिखने को तयार था ये धूल भरे बादल इतने मोटे थे कि इसने सूरी से आने वाली रोशनी को ही ढख दिया और लगभग साल भर तक सूरी के एक भी किरन प्रित्वी को चू नहीं सकी जिसके कारण गर्म हवाओं का तापमान सो डिगरी सेल्सियस से भी अधिक हो गया जिसे हम ग्लोबल वर् के कारण आधे से अधिक पेड़ पौधे जल कर खाक हो गये जिसके कारण सेस बचे छोटे बड़े डाइनासोर भुखमरी के कारण मर गये लेकिन ये महाविनास की घड़ी कुछ अन्य जीवों के लिए फाइदे मंद साबित होने वाला था धर्ती पर से इन बड़ी छिपक सुधूढे की लिए नया सबेरा लाने वाला धा और वो प्रजाति थी मैमल्स की तो मैमल्स क्या होते हैं कि यह महाप्रले से कैसे बच गये धर्ती पर से डाइनासोर के अंके बाद में इंसान कहाँ से आये यह जानेंगे हम अगले वीडियो में अगर आप चाहते हैं कि अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो और आप हमारा सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और हमारे वीडियो को अपने दोस्तों में सेर कीजिए तो आज के लिए इतना ही अब हम लेना चाहेंगे आपसे विदा आप और किस टॉ कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें